दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग क्रिप्टो करेंसी या बिटकॉइन में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स आप में से बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आई है कि क्या इस समय रिप्पल कॉइन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और क्या रिप्पल कॉइन को इस समय बाई करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए और या फिर होल्ड करना चाहिए, और क्या इस समय रिप्पल कॉइन मौका देगा या फिर धोखा देगा। तो अगर आप क्रिप्टो करेंसी में रिप्पल कॉइन में इंटरेस्ट रखते हैं तो इस वीडियो को आप लोग ज़रूर एंड तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स कि अगर कोई भी प्रोजेक्ट के बारे में आप Research करते हैं, एनालिसिस करते हैं और उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहला जो आपको काम करना है वो ये करना है कि कॉइन मार्केट कैप वेबसाइट पर जा करके कॉइन का रैंक चेक करना है। तो मैं आपको बताऊं ऑलरेडी 4000 से 5000 कॉइन वहां पर लिस्टेड हैं और रिप्पल कॉइन का जो रैंक है यहां पर वो थर्ड रैंक है और ये कॉइन टॉप थ्री कॉइन में आता है। और सबसे बड़ी खास बात क्या है कि ये जो कॉइन है पूरे वर्ल्ड में जितने भी क्रिप्टो करेंसी के यूज़र्स हैं उनकी नज़र में है। इसका मतलब यह है कि टॉप थ्री कॉइन में आना, टॉप थ्री रैंक में आना पूरे वर्ल्ड वाइड क्रिप्टो करेंसी में यह भी एक फेमस क्रिप्टो करेंसी है। इसका मतलब यह है कि प्रोजेक्ट बहुत ही ज़्यादा दमदार है। अब हम बात करेंगे, पहली बात तो ये हो गई कि किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में रैंक चेक करना। दूसरी ये बात होती है कि कौन सा प्रोजेक्ट कितने क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंजों पर लिस्टेड है। अगर हम यहाँ पर रिप्पल कॉइन की बात करें तो इतने सारे एक्सचेंजों पर लिस्टेड है, पूरी वर्ल्ड वाइड जितने भी क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंज हैं, चाहे वो बड़ा एक्सचेंज हो या फिर छोटा एक्सचेंज हो, हर एक्सचेंज पर आपको रिप्पल कॉइन मिल जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी प्रोजेक्ट जितने ज़्यादा एक्सचेंजों पर लिस्टेड होगा उतनी ज़्यादा ट्रेडिंग होगी, उतना ज़्यादा वॉल्यूम होगा और उसी के अकॉर्डिंग वो कॉइन पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस भी होगा। अब हम बात करेंगे कि क्या आप रिप्पल कॉइन के बारे में कुछ सीक्रेट जानते हैं। सबसे जो पहला और इम्पोर्टेंट सीक्रेट है कि जितनी भी क्रिप्टो करेंसी है सबके जो मालिक हैं एमडी हैं, सभी लोग बहुत ज़्यादा अमीर हैं, सभी लोगों के पास में बहुत ज़्यादा पैसा है। चाहे आप इथेरियम के मालिक की बात कर लें या फिर बाइनेंस के सीजेड जी की बात कर लें या फिर ट्रोन कॉइन के जो जस्टिन सन है उनकी बात कर लें, लेकिन आपको शायद ये नहीं पता होगा कि जो रिप्पल के एमडी हैं सबसे ज़्यादा वर्ल्ड में वही अमीर इंसान है। मतलब क्रिप्टो करेंसी की इंडस्ट्री में सबसे अमीर इंसान अगर कोई है तो वो है रिप्पल कॉइन का एमडी। तो ये था पहला और इम्पोर्टेंट सीक्रेट। अब हम बात करेंगे जितनी भी क्रिप्टो करेंसी है मार्केट में वो है डिसेंट्रलाइज्ड। अब बहुत सारे लोग हो सकता है डिसेंट्रलाइज्ड और सेंट्रलाइज्ड का मतलब ना जानते हो। अगर आप नहीं जानते हैं तो हमें कमेंट करके बताइएगा, हम इसके ऊपर भी एक वीडियो ज़रूर बनाने की कोशिश करेंगे। तो रिप्पल जो कॉइन है वो सेंट्रलाइज्ड कॉइन है और जितनी भी सारी क्रिप्टो करेंसी है मार्केट में वो डिसेंट्रलाइज्ड कॉइन है। जब ये प्रोजेक्ट आया था तो मार्केट में लोग सेंट्रलाइज्ड की वजह से इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करते थे, इसको स्लीपिंग कॉइन कहते थे लोग। ये कॉइन बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है। और सबसे बड़ी जो खास बात है कि इथेरियम और रिप्पल इन दोनों की आपस में हमेशा लड़ाई होती है। अब ये मत समझना कि आपस में दोनों लोग लड़ते हैं, नहीं। कॉइन मार्केट कैप पर टॉप टू और टॉप थ्री ये जो रैंक है इसमें दोनों में उतार और चढ़ाव होता रहता है। कभी रिप्पल कॉइन टॉप टू में जाता है, कभी ईथर कॉइन टॉप टू में हो जाता है। मतलब रिप्पल और इथेरियम टू थ्री टू थ्री इनकी रैंक हमेशा चेंज होती रहती है टाइम टू टाइम। तो ये था दूसरा सीक्रेट। अब हम बात करेंगे रिप्पल जो कॉइन है इंडिया में या पूरे वर्ल्ड में बहुत सारे क्रिप्टो करेंसी हैं, लेकिन जितनी भी क्रिप्टो करेंसी है सबका एक यूटिलाइजेशन होता है, हर एक क्रिप्टो करेंसी का यहाँ पर यूज केस होता है। लेकिन जो रिप्पल कॉइन है इसका जो सबसे बड़ा और मेन यूज केस है वो ये है कि पूरी वर्ल्ड वाइड जितनी भी बड़ी-बड़ी बैंक्स हैं वो लोग क्या कर रहे हैं, रिप्पल कॉइन को as a payment mode use कर रहे हैं। और सबसे बड़ी खास बात क्या है कि इस कॉइन को बैंकिंग सेक्टर में हर जगह यूज किया जा रहा है। इसका मतलब यह है कि बैंकों में भी इसकी बहुत ही ज़्यादा डिमांड है। अब हम बात करेंगे कि जो रिप्पल कॉइन की टेक्नोलॉजी है एक्स रैपिड, यहाँ पर इस टेक्नोलॉजी का यूज भी बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। पूरे वर्ल्ड वाइड इसको क्रॉस पेमेंट बॉर्डर जो होता है, पेमेंट ट्रांसफ़र करने के लिए इस टेक्नोलॉजी का बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। और मैं आपको बताऊं, रिप्पल जो कॉइन है वो इतना ज़्यादा आपको परेशान करता है। अब तो ये कॉइन थोड़ा सा पंप डंप होने लगा है, बढ़ता है घटता है, लेकिन अगर हम बात करें 2015 की, 2016 की, 2017 की, तो बहुत अच्छे से याद होगा इतना ज़्यादा ये कॉइन परेशान करता था, मतलब इसमें कोई भी फ्लक्चुएशन आती ही नहीं थी, लोग इसको इस कॉइन में इन्वेस्टमेंट करते ही नहीं थे, बहुत कम इन्वेस्टमेंट इस कॉइन में लोग करते थे। लेकिन जब से इस कॉइन में क्या हुआ, जब से बुल रन पिछला आया था 2017 जनवरी का, आपको सभी को याद होगा, मुझे तो बहुत अच्छे तरीके से याद है। जो रिप्पल कॉइन है वो सिर्फ 10 से 12 सेंट का होता था, लेकिन जब बुल रन आया था तो चार डॉलर के आसपास गया था। मतलब इतना बड़ा फोमो पूरी वर्ल्ड वाइड फेमस हो गया था, इतना ज़्यादा फोमो एक्सपेंड हो गया था कि इसको लोग बोल रहे थे कि 10, 15, 20 डॉलर चला जाएगा। और मैं आपको बताऊं, जब रिप्पल कॉइन 10-12 सेंट का था तो लोगों को ये भी नहीं भरोसा होता था कि ये एक डॉलर भी कभी जाएगा। लेकिन क्रिप्टो करेंसी है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में बहुत ही ज़्यादा आज तक प्रॉफिट दिया है, ये चीज़ आपको भी पता है, चाहे वो बिटकॉइन हो या फिर इथेरियम हो या फिर रिप्पल कॉइन हो। तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉइन परेशान करता है, ये पंप डंप वाला कॉइन नहीं है, स्लीपिंग मोड में चलता है, स्टेबल बहुत ही ज़्यादा रहता है। आप इसमें क्या कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग नहीं कर सकते हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग मतलब यहाँ पर बहुत कम कर सकते हैं। अब क्या हो रहा है, अब इस कॉइन में लोग ट्रेडिंग स्टार्ट कर रहे हैं, ट्रेडिंग होती है, ऐसा नहीं कि ट्रेडिंग नहीं होती, लेकिन जो मार्केट में बहुत सारी क्रिप्टो करेंसी हैं, ऑल्ट कॉइन है, बिट कॉइन है, उसके कंपैरिजन में इस कॉइन में फ्लक्चुएशन कम दिखती है। तो इसलिए इस कॉइन में क्या करते हैं लोग, ज़्यादा ट्रेडिंग नहीं करते, और इवन मैं भी इस कॉइन में ज़्यादा ट्रेड नहीं करता हूं। ये कॉइन सबसे बेस्ट है मिड टर्म ट्रेडिंग के लिए। आप इस कॉइन में इन्वेस्टमेंट कीजिए 2-3 महीने के लिए, बहुत ही अच्छा रिटर्न देगा, अप टू 50%। मैं आपको और एक चीज़ बताऊंगा, क्या अभी रिप्पल कॉइन में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? जी हाँ, रिप्पल कॉइन में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो अभी आप अपने अकॉर्डिंग रिस्क ले करके इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। करंट जो प्राइस है वो 2500 से 2600 जो सतोशी है वो एक बहुत ही अच्छा बॉटम है, और यहाँ से कई बार ये प्राइस पंप हुआ है, और इवन मैंने भी अभी लेटेस्ट में 2-3 बार ट्रेड में करवा चुका हूँ और बहुत अच्छा प्रॉफिट भी मिला है। तो इसलिए अगर आप रिस्क लेने के शौकीन हैं, अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं और अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो रिप्पल कॉइन में अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, लेकिन ये सिर्फ मेरे अकॉर्डिंग है। 2500 से 2600 सतोशी के बीच में आप रिप्पल कॉइन को इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि क्या रिप्पल कॉइन को सेल कर देना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे हमारे भाई बहन हैं जिन्होंने थोड़ा सा हाई प्राइस में लिया है, उनको नॉलेज नहीं थी या फिर उन लोगों ने गलत टाइम पर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि ये सेल करने का मौका नहीं है, कम से कम 3000 सतोशी पे इसको सेल आउट कीजिए।
अब हम बात करेंगे यहाँ पर कि क्या इस रिप्पल कॉइन को होल्ड करना चाहिए, क्या इस रिप्पल कॉइन में इन्वेस्टमेंट करके फ्यूचर के लिए होल्ड करना चाहिए। जी हाँ, इस कॉइन में आप थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं फ्यूचर के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, मिड टर्म के लिए। लेकिन मैं आपको बताऊं, जो बाई करने का जोन है वो 2500 से 2600 के सतोशी के बीच में होना चाहिए। और अगर आप शॉर्ट टर्म में ट्रेडिंग करते हैं, मैं शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग का टारगेट भी बता देता हूं आपको, 2800 से 3000 के बीच में आपको शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में प्रॉफिट ले जाना है। मतलब 15 से 20% आपको प्रॉफिट लेना है, उसके बाद में एग्जिट हो जाना है। अब हम बात करेंगे मीडियम टर्म की। मीडियम टर्म में आप 3000 से लेकर के 3500 सतोशी के बीच में एग्जिट कर सकते हैं। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए आप इन्वेस्टमेंट कर दीजिए, आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा रिटर्न दे सकता है, क्योंकि ये प्रोजेक्ट जो है दमदार प्रोजेक्ट है, पूरी world wide famous crypto currency है और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। अब हम यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट बात है वो करेंगे। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या रिप्पल कॉइन, इसका प्राइस प्रेडिक्शन कितना हो सकता है, क्या कभी ये एक डॉलर जाएगा या नहीं जाएगा, क्या कभी पाँच डॉलर जाएगा या नहीं जाएगा। फ्रेंड्स मैं आपको बताऊं, इस तरीके की प्राइस प्रेडिक्शन तो पूरे वर्ल्ड में एक्यूरेट कोई नहीं कर सकता है, लेकिन जो मेरा तीन चार साल का एक्सपीरियंस है क्रिप्टो करेंसी फील्ड में वो ये है कि अगर सब कुछ अच्छा रहा, बिटकॉइन बहुत ही ज़्यादा पंप हो गया, सब कुछ ठीक ठाक रहेगा, तो आप ये मान के चलिए रिप्पल वन डॉलर बहुत ही जल्द टच करेगा। और हाँ, रिप्पल कॉइन इन फ्यूचर पाँच डॉलर को भी टच कर सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। क्यों मैं बता रहा हूं कि 2017 में जब ये 10-12 सेंट का था और चार डॉलर चला गया था, अनएक्सपेक्टेड पंप हुए थे सारे के सारे ऑल्ट कॉइन। अब ये है कि फ्यूचर में क्या होता है, लेकिन हाँ ये प्रोजेक्ट अच्छा है, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, स्कैम प्रोजेक्ट नहीं है, अभी टाइम भी अच्छा है, बॉटम पर अवेलेबल है, इस कॉइन में आप निवेश कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब आप लोग हमें बताइएगा कि आज का ये वीडियो कैसा लगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और हाँ, आप लोग अगला कौन सा प्रोजेक्ट के बारे में यहाँ पर एनालिसिस और रिसर्च चाहते हैं वो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अगले वीडियो में हम आपका वीडियो यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट के बारे में रिसर्च करके ज़रूर बताने की कोशिश करेंगे। और हाँ, अभी रिप्पल कॉइन में हमने दो तीन ट्रेड करवाई है टेलीग्राम ग्रुप में। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप का नहीं ज्वाइन किया है तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि इस समय 100% फ्री टेलीग्राम चैनल चल रहा है, तो उसका एडवांटेज आप लोग ले सकते हैं। प्रोजेक्ट के जो सिग्नल देते हैं, सिग्नल होता है, बाइंग सेलिंग होती है, एग्जिट एंट्री होती है, सब कुछ उसमें देख सकते हैं, समझ सकते हैं, सीख सकते हैं। अगर आप रिस्क लेने के शौकीन हैं तो फिर आप ट्रेड भी ले सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए take care, best of luck, have a nice day.